हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSEstudyguide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं gas testing के बारे में। साथ ही में हम देखने वाले हैं कि उस Gas Tester में कितनी गैसेस जो है वो डिटेक्ट करती है, गैस डिटेक्ट करने के लिए कौन से डिटेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, कौन ऐसा ऑथराइज पर्सन है जो गैस टेस्ट कर सकता है, authorized gas tester कौन होता है। फिर हम देखने वाले हैं कि उन गैसेस की क्या Explosive range है, मतलब उसका टीएलवी क्या है, टीडब्ल्यूए क्या है, एसटीएल क्या है, आईडीएलएच क्या है, एलईएल क्या होता है, यूईएल क्या होता है। और फिर उसके बाद हम देखने वाले हैं कि authorized gas tester जो होता है उसको कौन-कौन सी चीज़ें पता होना चाहिए। तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि gas testing यानी कि होता क्या है। दोस्तों, जो भी प्रोसेस प्लांट हो या फिर हाइड्रोकार्बन वाला जो एरिया हो जहां पर आप काम कर रहे हो, तो वहां पर काम शुरू करने से पहले gas testing जो है वो मैंडेटरी की जाती है। और ये gas testing क्यों की जाती है? क्योंकि वो जो हाइड्रोकार्बन वाला जो एरिया है वहाँ पर एक्सप्लोजिव हो, फ्लैमेबल हो, टॉक्सिक हो या फिर जो भी लाइफ थ्रेडिंग जो भी वेपर्स है वो लीक होने के चांसेस होते हैं। और अगर वो लीक हो गए और उसके कांटेक्ट में अगर कोई पर्सन्स अगर आ जाएगा तो उसकी वजह से डेथ भी हो सकती है। मतलब जहाँ पर ये रिस्क इन्वॉल्व है वहाँ पर gas testing की जाती है। अब चलिए जानते हैं कि gas testing कौन कर सकता है। दोस्तों, जैसे कि मैं ADNOC में काम करता हूं तो मैं यहां पर आपको ADNOC के रिलेटेड जो भी gas testing की प्रोसीजर्स है वो मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। तो अकॉर्डिंग टू ADNOC जो है वो है कि ADNOC का कोई भी एम्प्लॉय हो या फिर कॉन्ट्रैक्टर जो सुपरवाइजर लेवल का जो बंदा हो या फिर अदर देन जो भी जॉब परफॉर्मर हो, वो जो है वो एरिया मैनेजर की तरफ से ऑथराइज होना चाहिए राइटिंग में, और साथ ही में उसके पास satisfactory gas test certifications complete होना चाहिए, और साथ ही में उसके पास जो असेसमेंट प्रोसेस होती है उसका अप्रूवल भी उसके पास होना चाहिए। तो वो जो पर्सन्स है वही authorized gas tester जो है वो बन सकता है। AGT यानी कि authorized gas tester जो है वो एरिया अथॉरिटी भी हो सकता है या फिर इशूइंग अथॉरिटी भी हो सकता है, जैसे कि वो सुटेबली क्वालिफाइड है, लेकिन वो जॉब परफॉर्मर नहीं हो सकते। आपको और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जॉब परफॉर्मर वो होता है कि जो परमिट को इशू करता है, लेकिन ये जो जॉब परफॉर्मर है ये Gas Tester नहीं बन सकता है, भले ही उसके पास authorized gas tester का सर्टिफिकेट हो, क्योंकि ये जो जॉब परफॉर्मर है ये क्या कर सकता है कि अपना काम चलाने के लिए कोई भी जो चीज़ें हैं उसको मैनिपुलेट कर सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान देना है कि जब भी आप ADNOC में काम करते हो तो जो जॉब परफॉर्मर होता है वो कभी भी AGT नहीं बन सकता और ना ही वो ऑथराइज होता है gas testing करने के लिए। चलिए अब जानते हैं कि जब गैस टेस्ट कंडक्ट किया जाता है तो उसमें कौन-कौन से एटम्स जो है वो शो होते हैं। तो आपके सामने में ये जो Gas Tester दिखाई दे रहा है इसमें चार एटम्स जो है वो शो होते हैं। सबसे पहला है H2S यानी कि hydrogen sulphide, जिसकी रेंज जो है वो 10 ppm के कम होनी चाहिए। फिर उसके बाद है LEL यानी कि लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट, और वो जो है वो हाइड्रोकार्बन के लिए लेस देन 5% होनी चाहिए।
फिर उसके बाद है ऑक्सीजन, जिसकी लेवल जो है वो 19.5 परसेंट से लेकर 22.5 परसेंट तक होनी चाहिए। और फिर उसके बाद है कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसका एलईएल होता है 12.4 परसेंट और उसका यूएल होता है 74.2 परसेंट। तो इस तरह से जब भी authorise gas tester gas testing करता है तो ये जो चार आइटम्स है वो उसमें आइडेंटिफाई करता है और उसकी जो रीडिंग है वो नोट डाउन करता है। चलिए अब जानते हैं कि डिफरेंट जो गैसेस है उसकी Explosive range क्या है, यानी कि उसका T L V, T W A, S T L और I D L H क्या है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि टी एल ई क्या होता है, टी डब्ल्यू ए क्या होता है, एस टी एल क्या होता है, I D L H क्या होता है। तो चलिए जानते हैं। टी एल वी यानी कि थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू। इसमें क्या होता है कि जो भी गैस है उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है कि जिसमें जो भी पर्सन्स है वो कंटिन्यूअस काम कर सकता है कुछ पीरियड ऑफ टाइम तक, यानी कि वो जो गैस है वो एक्सपोज कर सकता है कुछ पीरियड ऑफ टाइम तक, कि जिसकी वजह से उतने टाइम में अगर वो काम करेगा तो उसको कोई भी इरिटेशन नहीं होगा या फिर उसके ऊपर कोई भी क्रोनिक इफेक्ट नहीं होगा और उसके कोई भी टिश्यू के ऊपर कोई भी डैमेज नहीं होगा और उसकी जो वर्क एफिशिएंसी है उसके ऊपर भी कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो हमें जानना है कि उसकी थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू क्या है। चलिए अब देखते हैं कि टी डब्ल्यू ए क्या है। टी डब्ल्यू ए यानी कि टाइम वेटेड एवरेज। तो टी डब्ल्यू ए क्या होता है कि एयर में जो कंटेमिनेंट है उसमें गैस का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो इतना होता है कि वहां पर अगर मान लो पर्सन्स काम कर रहा है कंटिन्यूअस आठ घंटे तो उसका जो इफेक्ट है उसके बॉडी के ऊपर नहीं होता, जिसे हम उसका नॉर्मल वर्किंग हवर्स कहते हैं। मतलब उस गैस का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसमें पर्सन्स काम कर सकता है विदाउट रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन का यूज करके, और वो कब करता है कि एट आवर्स पर डे और फोर्टी आवर्स पर वीक। चलिए अब देखते हैं कि एस टी एल क्या है। एस टी एल यानी कि short term exposure limit. S T L यानी कि कोई भी केमिकल उसका मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन इतना होता है कि वो जो अगर मान लो वर्कर्स ने कंटिन्यूअसली पंद्रह मिनट तक अगर एक्सपोज किया तो उसकी वजह से उसके ऊपर कोई भी हेल्थ इफेक्ट नहीं होगा, या फिर उसकी जो वर्क एफिशिएंसी है उसके ऊपर भी कोई इफेक्ट नहीं होगा और उसके सेफ्टी के ऊपर भी कोई इफेक्ट नहीं होगा। मतलब कि वो जो वर्कर है उस मैक्सिमम केमिकल कॉन्सेंट्रेशन में काम कर सकता है कंटिन्यूअसली पंद्रह मिनट तक, कि जिसमें अगर वो काम करेगा तो उसका कोई भी इम्पैक्ट उसके हेल्थ के ऊपर नहीं होगा। चलिए अब जानते हैं कि I D L H क्या होता है। I D L H यानी कि immediate danger to life and health. I D L H में क्या होता है कि जो भी गैस है या फिर जो भी केमिकल्स है उसका मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन इतना होता है कि जिसमें अगर मान लो वर्कर उस कॉन्सेंट्रेशन को अगर एक्सपोज करेगा तो उसका जो इफेक्ट है उसके हेल्थ के ऊपर पड़ेगा, यानी कि उसकी वजह से एडवर्स हेल्थ इफेक्ट्स होगी और हो सकता है कि उसकी वजह से उसकी जान भी चली जाएगी।
तो चलिए अब जानते हैं कि डिफरेंट गैसेस की क्या Explosive Range है। तो सबसे पहला है hydrogen sulphide गैस, उसका जो टीएलवी है वो है 10 ppm और उसका एसटीएल है वो है 15 ppm और उसका आईडीएलएच है वो है 100 ppm। फिर उसके बाद है सल्फर डाइऑक्साइड, उसका टीएलवी है 2, एसटीएल है 5 और आईडीएलएच है 100। फिर उसके बाद है अमोनिया, उसका टीएलवी है 25, उसका एसटीएल है 35 और उसका आईडीएलएच है 300। फिर उसके बाद है क्लोरीन, इसका टीएलवी है 0.5, फिर उसका एसटीएल है 1 और फिर उसका आईडीएलएच है 10। फिर उसके बाद है कार्बन मोनोऑक्साइड, उसका टीएलवी है 25 और उसका एसटीएल है 50 और उसका आईडीएलएच है 1200। चलिए अब जानते हैं कि authorized gas tester को जो डिफरेंट गैसेस है उसकी लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट और अपर एक्सप्लोजिव लिमिट जो है, यानी कि उसकी Explosive Range जो है वो उसको पता होना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि एलईएल क्या होता है। एलईएल यानी कि लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट। तो लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट यानी कि, कि जिसका मिनिमम कॉन्सेंट्रेशन है उसको आग लगने के लिए अगर उसको सोर्स ऑफ इग्निशन अगर प्रोवाइड किया जाए तो उस कॉन्सेंट्रेशन में वो आग पकड़ लेती है, यानी कि वो उसका लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट हो गया। चलिए अब जानते हैं कि यूएल क्या होता है। यूएल यानी कि अपर एक्सप्लोजिव लिमिट। तो अपर एक्सप्लोजिव लिमिट में क्या होता है कि उसका हायर कॉन्सेंट्रेशन होता है उस फ्यूल का या फिर उस गैस का या फिर उस लिक्विड का, कि जहां पर सोर्स ऑफ इग्निशन अगर मिल गया तो वो वहां पर इग्नाइट होगा, यानी कि जल जाएगा। अमोनिया, उसका एलईएल है 15% और उसका यूएल है 28%। और एक एग्जांपल लेते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, उसका एलईएल है 12.4% और उसका यूएल है 74.2%। हाइड्रोजन, उसका एलईएल है 4% और उसका यूएल है 75%। दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि जब भी आप कोई भी हाइड्रोकार्बन का जो एरिया होता है, जैसे कि आप कोई भी ऑयल एंड गैस कंपनी में काम करने के लिए जाते हो तो वहाँ पर H2S गैस जो होती है वो ज़्यादातर जो है वो लीक होती रहती है, यानी कि आप मान सकते हो कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो खतरा है वो H2S गैस का होता है। तो Authorized Gas Tester को जो ये gas testing करता है तो उसको H2S गैस के बारे में हर चीज़ पता होनी चाहिए, यानी कि उस गैस की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, उसमें क्या हजार्ड्स इन्वॉल्व है, उसके लिए क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए। और फिर उसके बाद है कि Authorized Gas Tester को ये पता होना चाहिए कि जब भी प्लांट के अंदर H2S लीक होता है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए कौन से जो डिवाइसेस है वो प्लांट के अंदर होने चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं कि H2S गैस यानी कि होता क्या है। H2S गैस यानी कि hydrogen sulphide gas. Hydrogen sulphide gas जो है वो पॉइजनस गैस है, यानी कि जहरीली गैस है और साथ ही में वो कोरोसिव गैस भी है, जिसकी वजह से उसका अगर कॉन्सेंट्रेशन अगर कम भी रहा तो उस कम कॉन्सेंट्रेशन में वो आदमी की जान भी ले सकती है। hydrogen sulphide को बहुत सारी इंडस्ट्री में अलग-अलग नाम दिया गया है, जैसे उसका नाम है hydrogen sulphide और एक उसे कहते हैं स्टिंक डैम भी कहते हैं, उसको सल्फ्यूरेटेड हाइड्रोजन भी कहते हैं, सोर गैस भी कहते हैं, रोटन एक गैस भी कहते हैं, हाइड्रोसल्फ्यूरिक एसिड भी कहते हैं और आखिर में उसको सल्फर हाइब्रिड भी कहते हैं। तो ये जो सारे वेराइटी ऑफ नेम्स है ये सारे hydrogen sulphide के अलग-अलग नाम हैं। चलिए अब देखते हैं कि H2S गैस के फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि ये जो है ये हाईली टॉक्सिक है और साथ ही में ये पॉइजनस गैस है। सेकंड में है कि ये कलरलेस गैस है जिसका कोई कलर नहीं होता। थर्ड में है कि ये सोल्यूबल इन वाटर, यानी कि पानी में जो है वो जल्दी से सोल्यूबल हो जाता है। अप टू वन पीपीएम तक hydrogen sulphide का जो स्मेल है वो रोटन एग की तरह आता है और जैसे जैसे इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है वैसे वैसे जो सेंस ऑफ स्मेल है वो लॉस हो जाता है। hydrogen sulphide का जो Explosive range है वो है 4.3% से लेके 46% तक, यानी कि 4.3 जो है वो लोअर एक्सप्लोजिव लिमिट है और 46 जो है वो अपर एक्सप्लोजिव लिमिट है। H2S गैस का ऑटो इग्निशन टेम्परेचर जो है वो 260 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि 500 डिग्री फ़ारेनहाइट। वेपर की जो डेंसिटी है वो एयर से 1.2 टाइम्स हेवियर होती है। H2S गैस जब जलती है तब उसका जो ब्लू फ्लेम है वो प्रोड्यूस करता है सल्फर डाइऑक्साइड को, और ये सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो अनादर टॉक्सिक गैस है। Hydrogen sulphide हाईली कोरोसिव है कुछ सर्टन मेटल्स के लिए। आपको ये ध्यान में रखना है कि H2S का कॉन्सेंट्रेशन जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे वो आपके हेल्थ के ऊपर इफेक्ट करता है, यानी कि उसका अगर कॉन्सेंट्रेशन 10 ppm है तो उसकी वजह से आपकी जो आई है उसमें इरिटेशन होना चालू हो जाएगा। और जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, जैसे कि 20 ppm हो, 30 ppm हो, वैसे वैसे उसका इफेक्ट बढ़ता जाएगा, जैसे कि कफिंग होना, आई इरिटेशन होगा और साथ ही में आपका जो सेंस ऑफ स्मेल है वो 2-4 मिनट में लॉस हो जाएगा। और जैसे जैसे उसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा आपकी जो पल्स है और जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसके ऊपर वो इफेक्ट करेगा। और लास्ट में जब वो 100 ppm में आता है तब वो IDLH में प्रवेश करता है। IDLH यानी कि immediately dangerous to life and health. तो चलिए अब बात करते हैं कि जब भी आपको H2S गैस के एनवायरनमेंट में काम करना हो तो उस वक्त आपको क्या प्रिकॉशंस लेनी पड़ती हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि उसका H2S training, यानी कि जो भी पर्सन्स ऐसी जगह पर काम कर रहा है कि वहाँ पर H2S गैस की कॉन्सेंट्रेशन होने के चांसेस है, तो उस वक्त उस पर्सन्स का H2S training होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें आपको बताया जाएगा कि H2S गैस की प्रॉपर्टीज़ क्या है, H2S गैस होता क्या है, इनकेस अगर वो लीक होता है तो आपको करना क्या है और उसके साथ कैसे सावधानी बरतनी है। तो इन सारी चीज़ों की H2S training में आपको बाकायदा इंफॉर्मेशन दी जाती है।
सेकंड पॉइंट है personal H2S gas monitor, यानी कि जो भी पर्सन्स ऐसे इन्वायरमेंट में काम कर रहा है जहां पर H2S gas के कॉन्सेंट्रेशन होने के चांसेस है, वहां पर उसके पास personal H2S gas monitor होना चाहिए। आपको ये बात ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है कि H2S gas monitor खाली H2S gas को ही डिटेक्ट करेगा, लेकिन वो कब कि जब उसका कॉन्सेंट्रेशन 10 ppm होगा तब। H2S gas अगर 10 ppm से अगर कम कॉन्सेंट्रेशन में है तो वो पर्सनल gas detector डिटेक्ट नहीं कर सकता। थर्ड पॉइंट आता है इमरजेंसी एस्केप ब्रीथिंग अपरेटस, यानी कि आपके पास ईबा होना बहुत ही ज़रूरी है। फोर्थ है कि आपको विंड सॉक का पता होना चाहिए। फिफ्थ है H2S alarm के बारे में आपको पता होना चाहिए। सिक्स है इमरजेंसी इवैक्यूएशन रूट कहाँ पर है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सेवन है इमरजेंसी इवैक्यूएशन प्लान क्या है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और एट आता है emergency stand by vehicle. In case अगर मान लो गैस लीक अगर हो जाती है तो उस वक्त आप उस इमरजेंसी व्हीकल का इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए अब जानते हैं कि साइट के अंदर कौन से डिवाइसेस होते हैं जो आइडेंटिफाई करते हैं कि H2S जो है वो वहाँ पर अवेलेबल है। तो सबसे पहला आता है फिक्स डिटेक्टर, जो प्लांट के अंदर एक जगह पर फिक्स किया जाता है। फिर उसके बाद है पर्सनल मॉनिटर, जो एम्प्लॉय के पास यानी कि हर एक वर्कर के पास वो पर्सनल मॉनिटर जो है वो उसके पास होता है। फिर उसके बाद है मल्टी gas detector, जो AGT के पास होता है, जिसके कारण जो है वो gas testing करता है। और फिर उसके बाद है वायरलेस डिटेक्टर्स। चलिए अब जानते हैं H2S hazard के बारे में। तो H2S अगर लीक हो जाता है तो उसकी वजह से आइस प्रॉब्लम होना, रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रॉब्लम होना, इरिटेशन होना, डिजीनेस होना, हेडेक होना, नौसिया होना या फिर एब्डोमिनल पेन होना, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस होना, ब्रेन डैमेज भी पॉसिबल हो सकता है या फिर डेथ भी हो सकती है। तो ये जो सारे हजार्ड्स हैं ये जब भी H2S अगर लीक हो जाता है तो उसकी वजह से हो सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि कोई भी पर्सन अगर इस H2S से अफेक्टेड अगर हो जाता है तो उसके लिए क्या ट्रीटमेंट है। तो जैसे ही आपको पता चलता है कि किसी एरिया में H2S जो है वो लीक हुआ है और वहाँ पर कोई जो पर्सन्स है वो उस H2S के कारण अफेक्टेड हो चुके हैं, तो सबसे पहले आपको वहाँ पर रेस्क्यू टीम भेजनी है। और वो जो रेस्क्यू पर्सन्स है उसके पास पॉजिटिव प्रेशर होना चाहिए ब्रीथिंग अपरेटस का, और वो उसने पहनना चाहिए। फिर उसके बाद जो भी विक्टिम है उसको इमीडिएटली जो है वो फ्रेश एयर में मूव करना है, और अगर पॉसिबल हो तो जहाँ पर गैस लीक हुई है उसके अपविंड डायरेक्शन में जाना है। और रेस्क्यूअर को ये इंश्योर करना है कि जब वो जो कंटेमिनेटेड एरिया है जहाँ पर H2S लीक हुआ है उसके जब वो बाहर जाएगा तभी उसने उसके पास का जो ब्रीथिंग अपरेटस सेट है उसको रिमूव करना है। फिर उसके बाद अगर विक्टिम की ब्रीथिंग अगर स्टॉप हो जाती है तो इमीडिएटली जो है उसको CPR देना है। और ये जो CPR है ये आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन करके भी दे सकते हैं, या फिर अगर आपके पास रिससिलेटर है तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और रिससिटेशन जो है वो आपने कंटिन्यू जो है वो विक्टिम को देते रहना है जब तक वहाँ पर क्वालिफाइड मेडिकल असिस्टेंट अराइव नहीं हो जाती। तो ये जो सारी बातें हैं ये आपको पता होना चाहिए।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा gas testing के बारे में और authorized gas tester के बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।